अब बच्चों, कहानी के तत्व क्या-क्या हैं, कौन-कौन से ऐसे तत्व हैं, तथ्य हैं कि जब वो रहें तो कहानी पूर्ण कहानी बनती है। लेकिन आज देखिए जो लघु कथाएं हैं, अब जो है कहानी का जब प्रेमचंद के बाद जो कहानियाँ आईं तो आ अब साठोत्तरी जो कहानियाँ हैं, सन साठ के बाद जो कहानियाँ लिखी गईं तो लघु कथाएं आई, छोटी-छोटी कहानियाँ, जिसमें ये सारे तत्व आपको नहीं मिलेंगे, केवल एक तत्व मिलेगा, उद्देश्य। किस उद्देश्य को सामने रखकर और कहने का ढंग, माने छोटी-छोटी कहानियाँ लिख करके अपनी बात को लेखक जो है समाज के सामने पहुंचाता है। और कहानी के तत्वों में पहला है कथानक। कथानक या कथा वस्तु, माने कहानी जब रचनाकार लिखता है तो अपने मस्तिष्क में एक कथानक तैयार करता है और उसी कथानक को लेकर के, कथा वस्तु को लेकर के वह जो है कहानी तैयार करता है। और कथा वस्तु को विस्तार देने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए कथोपकथन या संवाद योजना, माने एक पात्र का दूसरे पात्र से वार्तालाप, बहुत सारी कहानियां आपको मिलेंगी। और यही कथोपकथन, ये जो पात्र होते हैं उनके चरित्र को आगे बढ़ाते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा, उसने कहा था एक कहानी है, उसने कहा था कहानी को लिखा है पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। उन्होंने तीन कहानियां लिखी, बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन और उसने कहा था। उसने कहा था कहानी का जो कथोपकथन है, उसने कहा था, किसने कहा था? सूबेदारनी ने कहा था। क्या कहा था? जब प्रारंभ में लहना सिंह से भेंट होती है, आपने इस कहानी को पढ़ा होगा, तो तेरे घर कहाँ है? मगरे में। यहाँ कहाँ रहती है? अतर सिंह की बैठक में मेरे मामा होते हैं, मैं भी अपने मामा के यहाँ आया हूँ, उनका घर गुरु बाजार में है। कुछ दिन बाद तेरी कुड़माई हो गई, दत्त देखते नहीं रेशम से कढ़ा हुआ सालू। और लहना सिंह जो है वह उस लड़की को माने गिरने से बचाता है और उसकी रक्षा करता है। बाद में वो लड़की सूबेदारनी बनती है, सूबेदार की पत्नी, और लहना सिंह उसी फौज में भर्ती होता है। एक बार वो दोनों मिलते हैं और उसके घर जाता है लहना सिंह। लहना सिंह नहीं पहचान पाता, पर वो सूबेदारनी पहचान लेती है। तो कहती क्या है, उसने कहा था। किसने कहा था? सूबेदारनी ने कहा था। क्या कहा था?
जिस तरह से तुमने मेरी रक्षा की थी, उसी प्रकार से तुम मेरे पुत्र और पति बोधा और हजारा की रक्षा करना, मैं तुम्हारे आगे आंचल पसारती हूँ। कहानी इतनी ही है, उसने कहा था। तो इसमें जो कथोपकथन है, जो संवाद योजना है, बहुत जबरदस्त बन पड़ी है, उत्कृष्ट है। इससे पात्र जो हैं उनके चरित्र का विकास भी होता है। और कहानी का जो तीसरा तत्व है बच्चों, वो है पात्र योजना और चरित्र चित्रण। पात्र कैसे हैं, उनके चरित्र का विस्तार किस तरह से हो रहा है। मतलब लेखक को जिन पात्रों का चयन करने, जैसे मुंशी प्रेमचंद, अब मुंशी प्रेमचंद के जो पात्र हैं वो गांव के कृषक परिवार से जनजीवन के हैं। जैसे उनकी एक कहानी है बूढ़ी काकी। अब बूढ़ी काकी की जो प्रमुख पात्र है बूढ़ी काकी काकी है। एक कहानी आपने पढ़ी होगी, बहुचर्चित कहानी है, पंच परमेश्वर, जुम्मन शेख और अलगू चौधरी। तो पंच के मुख से परमेश्वर बोलता है, तो मतलब ये उस कहानी का उद्देश्य है। तो इसमें जो पात्र हैं उनका जो चारित्रिक विस्तार है वो कथोपकथन और संवाद से होता है। और लेखक जो है किसी चरित्र विशेष को रख करके कथा का को विस्तार देता है, कहानी लिखता है। एक है देश काल वातावरण, चौथा है देश काल वातावरण। तो देश काल वातावरण कैसे परिवेश में कहानी लिखी गई, उस समय का वातावरण कैसा है, समय कैसा है। और पांचवा है भाषा शैली। जैसे मैंने आपको बताया कथानक या कथावस्तु, कथोपकथन, पात्र एवं चरित्र चित्रण, वातावरण, भाषा शैली, उद्देश्य। तो भाषा शैली, पात्रानुकूल भाषा का प्रयोग करना ही कथाकार की सबसे बड़ी विशेषता है। किस भाषा का उपयोग कर रहा है, ये जनमानस या पाठक उसको समझ भी पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं। तो भाषा और शैली कहने का जो तरीका है वो क्या है। और एक है उद्देश्य। हर कहानी माने प्रत्येक कहानी उद्देश्यपूर्ण होनी चाहिए, संदेश परक होनी चाहिए। साहित्य की जितनी विधाएं हैं, जैसा विद्वानों ने माना है कि चाहे कविता हो, कहानी हो, नाटक हो, उपन्यास हो, रिपोर्ताज हो, रेखा चित्र हो, निबंध हो, सब उद्देश्य परक होना चाहिए। अब बात आती है कि कहानी में जो पात्र होते हैं और चरित्र होते हैं उनका क्या महत्व है। तो बच्चों, पात्र कहानी के मूल आधार होते हैं। अगर पात्र नहीं है तो कहानी आगे बढ़ेगी ही नहीं, विकसित नहीं होगी।
और यही पात्र जो हैं और उनका जो चरित्र है वो कहानी में गतिशीलता लाते हैं, कहानी को गतिशील बनाते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं और कहानी के उद्देश्य को स्पष्ट करने में सहायक होते हैं। कहानी के जो पात्र हैं और उनका जो चरित्र है, उसी के माध्यम से कथाकार जो है कहानी को अपने उद्देश्य तक ले जाता है। और पात्रों के माध्यम से ही जो पाठक हैं उन तक संदेश भी पहुंचता है और यही पात्र और चरित्र चित्रण कहानी को समापन की ओर ले जाते हैं, इन्हीं के माध्यम से होता है। अच्छा, कहानी में सबसे बड़ी बात होती है संवाद योजना की। मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो वार्तालाप है, जिसे आप अंग्रेजी में डायलॉग कहते हैं, माने जो पात्र एक दूसरे पात्र से वार्तालाप करते हैं, तो संवाद योजना जो है उसके लिए विद्वानों का कहना है कि ये सहज और सरल होनी चाहिए। संवाद योजना स्वाभाविक होनी चाहिए, बनावटी न हो। जिस तरह से हम लोग आपस में बातचीत करते हैं उस तरह से विषयानुकूल और पात्रानुकूल हो, पात्र के अनुकूल हो, रोचक और संक्षिप्त हो। जैसे हमारे यहाँ मुंशी प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, फणीश्वरनाथ रेणु, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, भगवती प्रसाद वाजपेयी और शशि प्रभा शास्त्री, अमृत राय, इन लोगों ने जो कहानियाँ लिखी हैं वे विषयानुकूल और पात्रानुकूल हैं, रोचक हैं। जैसे कहानी लिखने का तरीका है कि अपने दिमाग में, मस्तिष्क में आप एक कथानक बनाइए कि किस समस्या को लेकर के, किस घटना को लेकर के आपको कहानी लिखनी है और उसको संक्षेप में एक कथानक तैयार कर लीजिए। जब कथानक तैयार हो जाए तब फिर संवाद योजना के माध्यम से, पात्रों के माध्यम से कहानी को आगे ले जाइए। एक तरीका और है छोटे बच्चों को कहानी लिखने, माने छोटे बच्चे जैसे चित्र देखकर कहानी लिख सकते हैं। जैसे एक कौवा बहुत प्यासा है, वो पानी की तलाश में फड़फड़ा रहा है इधर उधर, अचानक उसे ये घड़ा दिखता है और घड़े में जो है पानी बहुत कम है, आपने पढ़ी होगी ये कहानी, तो कंकड़ पत्थर ला के उसमें वो कौवा डालता है और पानी ऊपर आ जाता है और पी लेता है। तो एक चित्र अगर आपके सामने इस तरह का बना दिया जाए, ऐसे ही जैसे मेढक की कहानी है, या इसी से हिरण और खरगोश की कहानी है, शेर की कहानी है, तो इस तरह की कहानियों को पढ़ करके, और इसके लिए पढ़ना बहुत आवश्यक है। आप जब खूब कहानी पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में अपने आप कथानक जन्म लेने लगेगा और इस तरह से कहानी की रचना प्रक्रिया में आप सहभागी बन सकेंगे। नाटक किसे कहते हैं? बच्चों, नाटक यह साहित्य की वह विधा है जिसके पढ़ने के साथ साथ अभिनय भी किया जा सकता है। मतलब हम नाटक को पढ़ भी सकते हैं और नाटक को अभिनीत भी कर सकते हैं, मंच पर उसकी प्रस्तुति भी कर सकते हैं, उसे हम नाटक कहते हैं। भारतीय काव्यशास्त्र में नाटक को दृश्य काव्य माना गया है, जैसे श्रव्य काव्य और दृश्य काव्य। श्रव्य काव्य जो सुना जाता है, पढ़ा जाता है, लेकिन नाटक जो है ये पढ़ा भी जाता है, सुना भी जाता है और देखा भी जाता है। नाटक की इसे दृश्य काव्य के अंतर्गत विद्वानों ने रखा है। नाटक जो है रंगमंच की एक विधा है, इसीलिए इसे पढ़ भी सकते हैं आप, सुन भी सकते हैं और रंगमंच पर उसे आप प्रदर्शित भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं। कहानी की तरह इसके भी कुछ तत्व हैं, जैसे कथानक। जो नाटक लिखा गया है उसकी कहानी क्या है, उस एक कहानी को विस्तार देने से नाटक जो है तैयार होता है, वो कथा वस्तु। अब इसके तीन भाग हो जाते हैं, आरंभ, मध्य और समापन। माने जो कथा वस्तु है, जो कथानक है, उसको प्रारंभ में क्या है, मध्य में क्या है और अंत में क्या है, समापन में क्या है। इन तीन भागों को हम कथानक में बांटते हैं। दूसरा है पात्र एवं चरित्र चित्रण और संवाद योजना यानी कथोपकथन। ये संवाद योजना ही सबसे महत्वपूर्ण होता है नाटक के लिए, क्योंकि संवाद के ही माध्यम से, वार्तालाप के ही माध्यम से ये जो नाटक जो है आगे बढ़ता है। तो पात्र और चरित्र, पात्रों के चरित्र का विस्तार ये संवाद योजना से ही होता है। अब संवाद योजना को कथोपकथन भी कहते हैं। और एक सबसे महत्वपूर्ण जो नाटक का है गुण, वो होता है अभिनेयता। अभिनय किया जा सके, ये नाटक का महत्वपूर्ण तत्व है। इसी का मतलब इसको हमेशा आप सबको अपने मस्तिष्क में रखना चाहिए कि नाटक का सबसे बड़ा गुण जो है वह अभिनयता है, अभिनय किया जा सके। अगर उसको हम बच्चों रंगमंच पर खेल नहीं सकते, रंगमंच पर प्रस्तुत नहीं कर सकते, तो हम उसे नाटक नहीं कहेंगे।
इसी के कारण नाटक अभिनय के योग्य बनता है। मतलब जो अभिनेता है वही एक ऐसा तत्व है जो नाटक को अभिनय के काबिल बनाता है और जो रंगमंच पर है उस पर हम उसकी प्रस्तुति दे सकते हैं। भाषा, शैली और उद्देश्य। जैसे कहानी में मैंने आपको बताया था कि भाषा और शैली, नाटक में भी जो भाषा है वो बहुत ही सरल, सहज और बोधगम्य और पात्रानुकूल होनी चाहिए। एक पात्र दूसरे पात्र से जो वार्तालाप करता है वो स्वाभाविक हो और प्रत्येक नाटक का एक उद्देश्य होना चाहिए। अब इसका जो विकास है ये भरत मुनि के नाट्य शास्त्र से विद्वान लोग इसका विकास मानते हैं। और पहले मतलब गांव में या रंगमंचों पर जैसे राजा हरिश्चंद्र नाटक, राम लीला तो भी एक नाटक है, कृष्ण लीला ये भी एक नाटक है। तो इस तरह से नाटकों की प्रस्तुति रामलीला, कृष्ण लीला, रहस, छत्तीसगढ़ में से रहस कहा जाता है। तो ये जो नाटक हैं ये हमारे यहाँ प्रारंभ से होते रहे हैं। कथाओं को विस्तार दे के लोग नाटक में परिवर्तित कर लेते थे। और जैसे महाराज रघुराज सिंह का राम स्वयंवर है, वो काव्य नाटक के रूप में उसका प्रयोग करते हैं, उसके कुछ पद्य ले लेते हैं और रामलीला वगैरह में उसको प्रयोग करते हैं। जैसे कृष्ण लीला करते हैं, कुछ सूरदास के ले लिए, कुछ रसखान के ले लिए, जिन्होंने कृष्ण पर लिखा है। तो इसमें सबसे बड़ा तत्व होता है नाटक का, वो होता है अभिनय। और अभिनय में भाषा जो हो हमारी वो बहुत ही सहज, सरल और सुबोध हो। वो एक उद्देश्य होना चाहिए, किस उद्देश्य को दिमाग में रख करके हमने लिखा है। तो इसका जो प्रादुर्भाव, जैसा मैंने आपको बताया कि भरत मुनि के नाट्य शास्त्र से ही इसको हम लोग मानते हैं, लेकिन हिंदी नाटक का जो विकास है वो भारतेंदु युग से होता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र अपने आप में एक बहुत अच्छे नाटककार थे। ये अंधेर नगरी उनका जो है नाटक बहुत प्रसिद्ध हुआ है। और उसी युग में राधा कृष्ण और प्रताप नारायण मिश्र, ये सब भारतेंदु युग के रचनाकार रहे हैं। इसके बाद आता है जयशंकर प्रसाद का युग, प्रसाद युग। जयशंकर प्रसाद ने स्वयं चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुवस्वामिनी, एक घूट, कई नाटक नाटकों की इन्होंने रचना की। फिर बच्चों इसी बीच में नाटक का एक और रूप आया, एकांकी नाटक। जैसे एकांकी नाटक में क्या है कि उसमें जीवन के किसी एक अंग का एक अंक में दृश्य कई हो सकते हैं, लेकिन एकांकी नाटक जो है जीवन के एक पक्ष को उद्घाटित करता है। और नाटक जो है ये महाकाव्य की तरह, <clears throat> जैसे आपने पढ़ा होगा <clears throat> महाकाव्य और खंड काव्य, तो महाकाव्य में जीवन का समग्र चित्रांकन होता है और जो खंड काव्य है उसमें जीवन के एक खंड का। इसी तरह से नाटक में पूरा समग्र वर्णन होता है और एकांकी में जीवन के किसी एक घटना का एक अंक में और दृश्य भले कई हों उसे प्रस्तुत किया जाता है। और इसीलिए विद्वानों ने जब नाटकों की स्थिति को देखा तो संकलन त्रय की बात की। ये संकलन त्रय जो है ये माने नाटक का सबसे बड़ा तत्व माना गया, प्रस्तावित स्थल, काल और कार्यान्विति, किस समय और स्थल, इन सब का उल्लेख नाटककार जो है वह कोष्ठक में कर देता है। और कहीं-कहीं जो है एक ऐसा व्यक्ति आता है जो आधार के रूप में होता है और वो नाटक का शुभारंभ करता है। जैसा मैंने आपको बताया कि भारतेंदु युग के बाद प्रसाद युग आता है। स्वयं जयशंकर प्रसाद बहुमुखी प्रतिभा संपन्न रचनाकार थे। वे कवि थे, उपन्यासकार थे, नाटककार थे। उन्होंने चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, एक घूट जैसे नाटकों की रचना की। और उसी युग में सेठ गोविंद दास, उदय शंकर भट्ट जैसे नाटककार हमारे सामने आए, जैसे उपेंद्र नाथ अश्क, डॉक्टर रामकुमार वर्मा और मोहन राकेश जैसे अनेक नाटककार हमारे हिंदी संसार में बहुत ही अनेक उत्कृष्ट नाटकों की रचना करके हमारे हिंदी साहित्य के भंडार को भरने का स्तुत्य प्रयास किया है। बच्चों, नाटक गद्य की ऐसी विधा है जिसका मंच पर अभिनय किया जाता है। ये आपके समझ में आ गया होगा। और नाटक का जो संबंध है बच्चों, लेखक, निर्देशक और दर्शक। नाटककार जो है वो नाटक को लिखता है और निर्देशक जो है वो नाटक को निर्देशित करता है और दर्शक देखने वाला होता है और श्रोता होते हैं। तो नाटक का संबंध किससे किससे है? लेखक से, निर्देशक से और दर्शक दीर्घा से, श्रोताओं से।
नाटक की सबसे बड़ी बात जो है, ये मंच पर अभिनीत किया जाता है और नाटक को अनेक दृश्यों में विभाजित करना होता है, अनेक दृश्यों में विभाजित होता है। नाटक में मंच सज्जा, संगीत और प्रकाश व्यवस्था का विशेष महत्व होता है। बच्चों, कहानी और नाटक में अंतर क्या है? अभी आप आ, कहानी भी पढ़े हैं, नाटक भी पढ़े हैं, लेकिन उसमें जो मूलभूत अंतर है वो है क्या? कहानी एक ऐसी गद्य विधा है जिसमें जीवन की किसी एक घटना का चित्रांकन होता है और कहानी का संबंध लेखक और पाठक से होता है। लेखक से और पाठक से, लिखने वाला होता है और पढ़ने वाला होता है। कहानी कही या पढ़ी जाती है, वो श्रव्य काव्य के अंतर्गत आती है। कहानी में मंच सज्जा, संगीत और प्रकाश का महत्व नहीं होता। कहानी को आरंभ, मध्य और अंत के आधार पर बांटा जा सकता है। लेकिन नाटक, जैसा मैंने आपको बताया कि उसका संबंध जो है लेखक से होता है, उसका संबंध दर्शक से होता है, वह रंगमंचीय होता है, वह माने दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है। नाटक में जीवन के पूर्ण रूप को दर्शाया जा सकता है। कविता, कहानी और नाटक के जो सृजन की प्रक्रिया है उसकी भावभूमि एक ही होती है। जैसे कविता का जन्म होता है, ऐसे ही कहानी और नाटक, ये संवेदना पक्ष, साहित्य जो है वह भावभूमि का है, संवेदना पक्ष का है। और जो हमारा साहित्य है, ये जो साहित्य है यह मनोभावों का स्वच्छंद प्रवाह है एवं शांति के क्षणों में प्रस्फुटित भावनाओं का सहजोद्रेक है, सहज उद्रेक है। जब भावना उद्भूत होती है तब साहित्य का सृजन होता है। इन सभी में हित की भावना सन्निहित होती है। साहित्य जो हित से भरा हो। कविता और कहानी का जो आनंद है पठन एवं श्रवण के माध्यम से, और नाटक का जो आनंद है दर्शन यानी देख करके लिया जाता है। साहित्य की कोई भी विधा हो उसका परम लक्ष्य है आनंदानुभूति और सत संदेश, दिशा दृष्टि प्रदान करना। मतलब साहित्य का उद्देश्य है माने अच्छा संदेश जाए समाज के सामने, लोग आनंद उठा सकें और समाज को दिशा बोध मिले, दिशा दृष्टि मिले।